नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे EOT overhead crane में जो off delay timer है, तो off delay timer का कनेक्शन आपको किस तरह करना है। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को पूरा डिटेल्स में समझाऊंगा और डिटेल्स में बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, तब आपको हर चीज़ समझ में आ जाएगा, कुछ भी डाउट नहीं रहेगा। दोस्तों मैं हर वीडियो में बोलता हूँ आप लोगों को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। मैं इसलिए बोलता हूँ कि वीडियो को जब भी आप एक बार देखिए तो वीडियो देखने का मतलब जो है वो आपको समझ में आ जाए। जैसे आज इस वीडियो का अभी आप देख रहे हैं, तो इससे क्या होगा दोस्तों, इस वीडियो को अगर आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा तो जो मैं बोल रहा हूँ बोलने के साथ साथ आपको समझा रहा हूँ, ये एक एक्सपीरियंस होता है, तो आपका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा बनेगा और लाइफ टाइम साथ देगा। लाइफ टाइम साथ मतलब जब तक आप काम करिएगा तो इस डायग्राम को अगर आप समझ लेते हैं तो कभी भी नहीं भूलिएगा और काम करने में बहुत सुविधा होगा। दोस्तों इसीलिए मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझाता हूं कि जब भी आप मेरा वीडियो देखिए, मेरा वीडियो में एक हम हमेशा एक काम करते हैं, वीडियो मेरा कितना भी लॉन्ग हो जाए, मतलब कितना भी बड़ा वीडियो हो जाए, लेकिन मैं समझाने में कुछ भी कमी नहीं रखता हूँ। इसलिए कि जब भी आप मेरा वीडियो देखिएगा तो एक बार देखने के बाद आपको कनेक्शन समझ में आ जाए और काम करने में कुछ दिक्कत भी ना हो। इसीलिए मैं कितना भी बड़ा लंबा वीडियो हो जाए बना देता हूँ। दोस्तों आज इस वीडियो में off delay timer का कनेक्शन सीखेंगे और on delay timer का भी कनेक्शन सीखेंगे। और जो EOT overhead crane में सात गो टाइमर रहता है, कोई क्रेन में तीन टाइमर रहता है, कोई क्रेन में पांच टाइमर रहता है, ये क्यों रहता है इसके बारे में भी आपको सारा बात मालूम हो जाएगा और कनेक्शन भी आपको पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए। दोस्तों सबसे पहले हम लोग सिंबल के बारे में जानेंगे। जो हमारा मास्टर कंट्रोलर रहता है, मास्टर कंट्रोलर में एमसी लिखा हुआ रहता है। एमसी मतलब हमारा मास्टर कंट्रोलर होता है। और ये जो हमारा एनसी मास्टर कंट्रोल का जो एनसी किट रहता है, इसका सिंबल आपका इस टाइप का रहता है। जो हमारा मास्टर कंट्रोलर में एनओ किट रहता है, इसका सिंबल हमारा इस टाइप का रहता है।
और जो हमारा रेजिस्टेंस मास्टर कंट्रोलर का किट रहता है तो एनओ रहता है, लेकिन सिंबल आपका इस टाइप का दिया हुआ रहता है। इस टाइप का क्यों दिया हुआ रहता है, जैसे मास्टर कंट्रोल हमारा रिवर्स पे भी काम करेगा और फॉरवर्ड पे भी काम करेगा, इसीलिए इस टाइप का आपका दिया हुआ रहता है। फॉरवर्ड में देखिए आपका इस टाइप के इसलिए दिया हुआ रहता है कि फॉरवर्ड मतलब हमारा तो एक साइड ही काम करेगा, दूसरा साइड तो हमारा काम नहीं करेगा। और ये रेजिस्टेंस जो है ये आपको दोनों तरफ काम करना है। और रिवर्स पे भी आपका सेम दिया हुआ रहता है कि हमारा एक ही साइड काम करेगा। और जो हमारा एनसी किट है, एनसी किट आपका बीचों बीच, इसका मतलब है दोस्तों जब हमारा मास्टर कंट्रोलर न्यूट्रल होगा तब ये जो एनसी किट है ये हमारा एनसी बनेगा। जब तक मास्टर कंट्रोल न्यूट्रल नहीं होगा ये हमारा एनसी नहीं बनेगा। दोस्तों ये हो गया हमारा मास्टर कंट्रोलर का सिंबल, कौन सा किट हमारा एनसी रहेगा, कौन सा एनओ रहेगा। दोस्तों ये जो है आपका EOT overhead crane में एक लॉटरी लिमिट स्विच रहता है जो हमारा रिवर्स और फॉरवर्ड में काम करता है। और लॉटरी लिमिट स्विच का आपका इसी टाइप का सिंबल दिया हुआ रहता है। कोई भी डायग्राम आप देख लीजिएगा। ये हमारा ग्रेविटी लिमिट स्विच है, इसको हम लोग वेट लिमिट भी बोलते हैं। ये हमारा off delay timer का सिंबल है, जो हमारा off delay timer है, off delay timer का ये सिंबल है, ये on delay timer का है। दोनों सिंबल आपका अलग अलग है। दोस्तों मैं आप लोगों को समझाने के लिए हर जगह मैं सफ़ेद वाला राइटर से इसको मार्किंग किए थे, इसलिए कि जब भी आप इस वीडियो को देखने के बाद काम कीजिएगा तो आपको हमेशा याद रहेगा कि हाँ मैं किसी के पास से सीखा था या कोई डायग्राम देख के मैं सीखा था। तो दोस्तों ये हो गया हमारा off delay timer का सिंबल, और दोस्तों ये हमारा on delay timer का सिंबल हो गया। ठीक है, तो ये दोस्तों जो रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस तो हमारा रिवर्स और फॉरवर्ड में काम करेगा, इसीलिए इस टाइप का सिंबल है। Resistance two, resistance three, resistance four, resistance five, सबका सिंबल देखिए रिवर्स और फॉरवर्ड साइड दोनों तरफ चलेगा बोल के इसी टाइप का आपका सिंबल दिया हुआ है। और जो हमारा on delay timer है, on delay timer का भी सिंबल आपका इस टाइप का हम दे दिए हैं। ये जो सफ़ेद वाला देख रहे हैं, ये जब आप काम करिएगा, अभी नहीं तो कभी भी, तब आपको याद आएगा कि इस टाइप से हम आप लोगों को समझाए थे। तो दोस्तों ये हो गया हमारा off delay और on delay timer का सिंबल। और रेजिस्टेंस के लिए हम लोग जानते हैं, आज मैं आप लोगों को पांच रेजिस्टेंस कॉन्टेक्टर का कनेक्शन आप लोगों को बताऊंगा।
इसमें है आपका रेजिस्टेंस टू, रेजिस्टेंस थ्री, रेजिस्टेंस फोर और रेजिस्टेंस फाइव। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों ये जो हमारा रेजिस्टेंस के लिए कॉन्टेक्टर लगा हुआ है, ये जो हमारा टाइमर है और ये रेजिस्टेंस के लिए जो कॉन्टेक्टर लगा हुआ है, ये हमारा ऑन डिले टाइमर है। तो दोस्तों एक हमारा कंट्रोलिंग के कॉन्टेक्टर हो गया अंडर वोल्ट के लिए, टाइमर हो गया, रिवर्स हो गया और हमारा फॉरवर्ड हो गया, और ये ब्रेक के लिए कॉन्टेक्टर लगा हुआ है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में इसका कनेक्शन मैं आप लोगों को बहुत अच्छा से समझाने का कोशिश करूंगा, जिससे आपको वीडियो को एक बार देखिएगा तो आप लोगों को समझ में आ जाए। दोस्तों सबसे पहले न्यूट्रल का कनेक्शन के बारे में जानेंगे। दोस्तों न्यूट्रल हमारा प्रोडक्टिव पैनल से आया है, जो हमारा एक न्यूट्रल है और एक फेज है। 110 वोल्ट सप्लाई हमारा एमसीबी में आया है। तो एमसीबी का सिंबल हम लोग जानते हैं इस टाइप का दिया हुआ रहता है, और थर्मल ओवरलोड रिले का सिंबल इस टाइप का दिया हुआ रहता है। और जो हम लोगों का एमसीबी रहता है वो डीपी एमसीबी रहता है। हर पैनल में आपका टू पोल का भी एमसीबी रहता है और सिंगल पोल का भी रहता है। सिंगल पोल का भी रहेगा तो आपका छः एम्पियर का रहेगा और डबल पोल का भी रहेगा तो आपका छः एम्पियर का रहेगा। दोस्तों न्यूट्रल का कनेक्शन हमारा किस तरह आ रहा है, न्यूट्रल आया प्रोडक्टिव पैनल से, आने के बाद आपका सबसे पहले एमसीबी में आया, और एमसीबी में आने के बाद आपका ए टू जो है, ए टू हमारा अंडर वोल्ट का कॉन्टेक्टर है, टाइमर है और रिवर्स है, फॉरवर्ड है, ब्रेक है, रेजिस्टेंस वन है। और दोस्तों इसके साथ हमारा रेजिस्टेंस के लिए जो पाँच गो कॉन्टेक्टर है, रेजिस्टेंस टू, रेजिस्टेंस थ्री, रेजिस्टेंस फोर और रेजिस्टेंस फाइव, जितना सारा आपका ए टू है, ए टू में आपका न्यूट्रल सप्लाई दिया हुआ है। जितना सारा कॉन्टेक्टर रहे या टाइमर रहे, हर टाइमर में आपका या कॉन्टेक्टर में ए टू पॉइंट जो होता है इसमें हम लोगों को न्यूट्रल सप्लाई देना पड़ता है। कोई कोई क्रेन में दोस्तों रिवर्स फॉरवर्ड का जो ए टू है, ए टू का आपको लिमिट स्विच के साथ कनेक्शन कर देता है। आज जो मैं वीडियो में आप लोगों को बता रहा हूँ ये टोटली फेज सर्किट में आपको समझा रहा हूँ। फेज सर्किट में आपका कुछ भी हम चेंज नहीं किए, एकदम सिंपल तरीके से बनाए हैं और सिंपल तरीके से आप लोगों को समझा रहे हैं। दोस्तों ये हो गया हमारा न्यूट्रल का कनेक्शन। अभी दोस्तों ये हमारा फेज सप्लाई आ रहा है प्रोडक्टिव पैनल से। सबसे पहले हमारा एमसीबी में आया, एमसीबी में आने के बाद हमारा थर्मल ओवरलोड रिले में आ रहा है। थर्मल ओवरलोड रिले में जो 95 96 है ये हमारा एनसी पॉइंट होता है। तो एनसी पॉइंट में आया तो एनसी पॉइंट के पास से एक वायर हमारा टैप हो गया और टैप होने के बाद सीधा हमारा मास्टर कंट्रोल होने के बाद आपका टाइमर वन में जो हमारा off delay timer है, off delay में आ गया।
तो off delay timer हमारा किस तरह काम करेगा दोस्तों, जब हम एमसीबी ऑन करेंगे, ऑन करने के साथ साथ हमारा थर्मल ओवरलोड रिले के आउटपुट से आपका मास्टर कंट्रोलर जो अब आपका न्यूट्रल पॉइंट में रहेगा तब हमारा तुरंत ये टाइमर पकड़ लेगा। दोस्तों इसमें हम कुछ टाइम इसलिए नहीं डाले हैं, जिस हिसाब से जो क्रेन में ज़रूरत पड़ता है उस हिसाब से आपको टाइमिंग सेट करना पड़ता है। अगर आपको 0.1 सेकंड में करना तो आपको करना है, और अगर आपको 0.2 सेकंड में चाहिए तो 0.2 सेकंड में आपको टाइमर में सेटिंग करना है। इसीलिए हम यहाँ पे कुछ सेटिंग टाइम नहीं लिखे हैं। सेटिंग टाइम लिखने के बाद दोस्तों क्या हो जाएगा, कमेंट में आ जाएगा सर आप तो दो सेकंड के लिए बोले थे दो सेकंड कर दिए, अभी ड्राइवर कुछ अलग बोल रहा है, प्रॉब्लम आ रहा है। इसीलिए आपको प्रैक्टिकल में क्या करना पड़ेगा, कनेक्शन होने के बाद आपको जब चलाएगा क्या दिक्कत हो रहा है वो सुनना पड़ेगा और उसके बाद ही आपको off delay timer को सेट करना पड़ेगा। Off delay timer का हमारा मेन काम क्या है दोस्तों, ये जो हमारा off delay timer है, ये टाइमर हमारा जब बंद रहेगा तभी हमारा काम करेगा, जब ये ऑन हो जाएगा तो ये काम नहीं करेगा। इसलिए जब हमारा ऑफ रहेगा तभी हमारा एनसी बनेगा, जब ये ऑन हो जाएगा, ऑन होने के बाद ये जो एनसी पॉइंट है ये हमारा एनओ हो जाएगा। तो दोस्तों फेज सप्लाई हमारा थर्मल ओवरलोड रिले में आया। थर्मल ओवरलोड रिले में आने के बाद हमारा मास्टर कंट्रोलर का जो एनसी वाला किट है, एनसी वाला किट में आया। एनसी वाला किट में आने के बाद आपका टाइमर वन पकड़ लिया। टाइमर वन ऑन हुआ तो मास्टर कंट्रोल हमारा चाहे रिवर्स साइड चले या फॉरवर्ड साइड चले, जितना बार आपका मास्टर कंट्रोल न्यूट्रल होगा उतना बार आपका ये टाइमर ऑन होगा, और जितना बार आपका टाइमर ऑन होगा उतना बार आपका क्या होगा, ये अंडर वोल्ट का कॉन्टैक्टर आपका पकड़ेगा नहीं। और जब तक ये अंडर वोल्ट का कॉन्टैक्टर पकड़ेगा नहीं तब तक आपका मास्टर कंट्रोल में सप्लाई जाएगा नहीं। इसलिए नहीं जाएगा, जो अंडर वोल्ट का कॉन्टैक्टर है इसका एनओ पॉइंट से आपका मास्टर कंट्रोलर का कनेक्शन दिया हुआ है, इसीलिए जब ये टाइमर बंद होगा तभी आपका मास्टर कंट्रोल में सप्लाई जाएगा, जब ये टाइमर ऑन हो जाएगा तब आपका मास्टर कंट्रोल में सप्लाई नहीं जाएगा। दोस्तों इस टाइमर को किस लिए यूज किया जाता है, जैसे ड्राइवर जब आपका चलाता है तो रिवर्स और फॉरवर्ड आपका बहुत स्पीड में कर देता है। उस टाइम क्या होता है कि एक बार रिवर्स चला दिया, एक बार फॉरवर्ड चला दिया, तो ड्राइवर कुछ भी करे जब आप इस टाइमर में टाइम सेटिंग कर दीजिएगा और रिवर्स साइड लगा देगा, जब तक ये टाइम कंप्लीट नहीं होगा तब तक ये जो कॉन्टैक्टर है ये कॉन्टैक्टर आपका ऑन नहीं होगा, और जब तक ये अंडर वोल्ट का कॉन्टैक्टर ऑन नहीं होगा तब तक आपका चाहे रिवर्स साइड लगा रहे या फॉरवर्ड साइड लगा रहे आपका चालू नहीं होगा। तो इस पर्पस के लिए दोस्तों ये हमारा off delay timer काम कर रहा है।
दोस्तों एक नंबर टाइमर हमारा कब ऑन हो रहा है? जब हमारा मास्टर कंट्रोल न्यूट्रल होगा। जब हमारा मास्टर कंट्रोल आपका एनओ हो जाएगा तब आपका क्या होगा, ये टाइमर आपका बंद हो जाएगा। जब ये टाइमर बंद होगा तब जो ये टाइमर का एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट आपका एनसीए बनेगा, तब आपका अंडर वोल्ट का कॉन्टैक्टर पकड़ा हुआ रहेगा। किस तरह दोस्तों, ये जो हमारा न्यूट्रल रहता है मास्टर कंट्रोल, जो हमारा न्यूट्रल पोजीशन में है, इसमें मार्किंग जो दिया हुआ है ये हमारा न्यूट्रल पोजीशन का है। तो न्यूट्रल जब होगा तभी आपका ये टाइमर पकड़ेगा, नहीं तो नहीं पकड़ेगा। इस चीज़ को दोस्तों हमेशा याद रखिएगा कि मास्टर कंट्रोल न्यूट्रल होगा तभी हमारा टाइमर पकड़ेगा। और टाइमर पकड़ने के बाद क्या होगा, ये टाइमर जब तक न्यूट्रल मास्टर कंट्रोल रहेगा तब तक हमारा टाइमर एनओ रहेगा और आप जो टाइमिंग सेट कीजिएगा उस टाइमिंग के अनुसार ये टाइमर छोड़ेगा। कब छोड़ेगा? जब हम एक नंबर या दो नंबर में लगाएंगे, चाहे हम रिवर्स साइड में लगाए या फॉरवर्ड साइड में लगाए। दोस्तों ये हो गया हमारा टाइमर वन का काम ख़त्म हो गया और अंडर वोल्ट कॉन्टैक्टर का भी काम ख़त्म हो गया। अंडर वोल्ट कॉन्टैक्टर का मेन पॉइंट है ये एनओ पॉइंट। एनओ पॉइंट जब तक आपका एनसी नहीं बनेगा तब तक आपका मास्टर कंट्रोल में सप्लाई नहीं आएगा। तो दोस्तों ये टाइमर हमारा जब रिवर्स में लगाएंगे तो हमारा ये जो एनसी पॉइंट है एनओ हो जाएगा और ये हमारा कॉन्टैक्टर ऑन हो जाएगा जो अंडर वोल्ट का कॉन्टैक्टर लगा हुआ है। तो दोस्तों अंडर वोल्ट का कॉन्टैक्टर इसलिए लगा हुआ रहता है, ये जो रिवर्स और फॉरवर्ड चलाता है इसके लिए पर्पस में काम करता है। और एक होता है दोस्तों, कोई कोई क्रेन में और एक इंटरलॉक दिया हुआ रहता है कि जब आपका ये अंडर वोल्ट का कॉन्टैक्टर जब तक नहीं पकड़ेगा, मतलब क्रेन में जैसे सप्लाई आपका नहीं है तो क्रेन में जब सप्लाई आएगा तो डायरेक्ट ये अंडर वोल्ट का कॉयल कोई लगा देता है, कोई कॉन्टैक्टर लगाता है। कनेक्शन आपका सेम टू सेम रहता है। कनेक्शन में बहुत तरह का टाइमर दे के भी इंटरलॉक होता है और टाइमर दे के इंटरलॉक होने के बाद ये कॉन्टैक्टर को ऑन करके हमेशा रखता है। डब्ल्यू एम आई क्रेन में अगर आप काम कीजिएगा तो देखिएगा जैसे ही आप क्रेन में जाइएगा तो टाइमर हो या एक्जुलरी कॉन्टैक्ट हो हमेशा पकड़ा हुआ रहता है। न्यूट्रल पोजीशन में जब आपका मास्टर कंट्रोल आता है उस टाइम क्या होता है कि टाइमर भी पकड़ा हुआ रहता है और अंडर वोल्ट का भी कॉन्टैक्टर पकड़ा हुआ रहता है। अगर दोस्तों आप डब्ल्यू एम आई में काम किए तो ये चीज़ आपको देखने के लिए ज़रूर मिलेगा। तो दोस्तों अंडर वोल्ट का कॉन्टैक्टर हमारा ऑन हो गया। ऑन होने के बाद अंडर वोल्ट का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट हमारा एनसी बना और मास्टर कंट्रोल में आपका सप्लाई आ गया। सप्लाई आने के बाद दोस्तों ये जो हमारा सबसे पहले 110 वोल्ट आया, 110 वोल्ट हमारा किसमें आ रहा है, मास्टर कंट्रोलर का रिवर्स साइड पे भी आ रहा है और यहाँ से एक वायर टैप करके फॉरवर्ड साइड पे भी आ रहा है। तो जो हमारा रिवर्स और फॉरवर्ड साइड है दोनों मास्टर कंट्रोलर का किट हमारा एनओ रहता है। तो रिवर्स साइड में हमारा दो लिमिट काम करता है, एक है हमारा लॉटरी लिमिट काम करता है, दूसरा है कि हमारा वाइट लिमिट काम करता है, इसको आप ग्रेविटी लिमिट भी बोल सकते हैं। ये दोनों लिमिट आपका जो किट रहता है लिमिट के अंदर, वो दोनों आपका एनसी बना हुआ रहना चाहिए। एनसी बना रहेगा तभी आपका आगे सप्लाई आएगा। अगर ये दोनों लिमिट में से कोई एक लिमिट आपका एनओ बन जाएगा तब आपका सप्लाई नहीं आएगा। जैसे हमारा ये जो मास्टर कंट्रोल है, ये जब तक आप रिवर्स साइड नहीं चलाइएगा, इसका मतलब है कि दोस्तों जब तक आपका मास्टर कंट्रोलर का किट एनसी नहीं बनेगा तब तक आपका सप्लाई आगे नहीं आएगा। तो मास्टर कंट्रोलर का किट हमारा एनसी बन गया। उसके बाद हमारा लिमिट स्विच दोनों जो है वो तो हमारा एनसी बना हुआ है। उसके बाद हमारा जो ये फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर है, फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर में हम लोग जानते हैं दो गो एनओ रहता है, दो गो एनसी भी रहता है। तो फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर का जो एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट होने के बाद हमारा रिवर्स कॉन्टैक्टर पकड़ता है। इसमें एक इंटरलॉक दिया हुआ रहता है कि जब हमारा रिवर्स साइड चलेगा तब फॉरवर्ड नहीं साइड नहीं चलेगा, जब फॉरवर्ड साइड चलेगा तब रिवर्स साइड नहीं चलेगा। इसके लिए आपका इंटरलॉक दिया हुआ रहता है। तो दोस्तों ये तो हमारा फॉरवर्ड का एनसी है, तो एनसी हमारा बना हुआ है। उसके बाद सीधा आपका सप्लाई आ जाता है टाइमर थ्री में, मतलब इस टाइमर में जब ये टाइमर बंद रहेगा, जब आप रिवर्स साइड चलाइएगा ऑटोमेटिकली आपका टाइमर क्या होगा, बंद रहेगा और फॉरवर्ड साइड भी आपका बंद रहेगा। तो ये दोनों जब बंद रहेगा तब आपका रिवर्स साइड चलेगा। तो ये टाइमर जब आपका बंद रहेगा तभी ये एनसी बना हुआ रहेगा और एनसी बनेगा तभी आपका रिवर्स साइड का कॉन्टैक्टर चालू होगा। अगर इस टाइमर में मान लीजिए आप एक टाइमिंग सेट कर देते हैं, चाहे दो सेकंड, पाँच सेकंड, दस सेकंड, जो भी आप अपना हिसाब से सेट कर दिए। आपको दो सेकंड में ज़रूरत है तो दो सेकंड में किए, अगर एक सेकंड में ज़रूरत है तो एक सेकंड में सेट कर दिए। अब क्या होगा, ये एक सेकंड बाद जब आपका टाइमर तो छोड़ देगा, तो ये टाइमर जब बंद होगा तब ये एनसी बनेगा और एनसी बनने के बाद आपका रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर चालू हो जाएगा। दोस्तों जो हमारा रिवर्स साइड में हो रहा है, फॉरवर्ड साइड पे भी सेम टू सेम होगा। जब हम मास्टर कंट्रोल को फॉरवर्ड साइड लगाएंगे तब हमारा मास्टर कंट्रोलर का किट जो है ये एनसी बनेगा। एनसी बनने के बाद हमारा लॉटरी लिमिट स्विच में आएगा और लॉटरी लिमिट स्विच हमारा एनसी बना हुआ रहता है, ये जब एनओ बन जाएगा तब आपका फॉरवर्ड साइड नहीं चलेगा, चाहे रिवर्स साइड का भी एनओ बनेगा तो ये रिवर्स साइड नहीं चलता है। तो ये फॉरवर्ड का किट में आया, जो लिमिट स्विच है उसका किट में आने के बाद आपका जो ये रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर है, रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर का जो एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट में आया। तो जब हमारा फॉरवर्ड साइड चलेगा तब रिवर्स साइड का जो एनसी पॉइंट है एनसीए बना हुआ रहता है, तब ये जैसे ही आपका फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर पकड़ लेगा तो ये रिवर्स साइड का जो एनसी है ये एनओ हो जाएगा। तब क्या होगा, कितना भी आप कोशिश कीजिएगा रिवर्स साइड आपका चलेगा नहीं। तो एनसी बना हुआ तो एनसी से हमारा सप्लाई आया। सप्लाई आने के बाद ये जो टाइमर टू है, टाइमर टू में पहले सप्लाई आया। टाइमर टू का किसमें, टाइमर टू अगर बंद रहेगा तो ये आपका एनसी बना हुआ मिलेगा। अगर टाइमर टू ऑन रहेगा तो ये एनसी नहीं बनेगा। जब तक ऑन रहेगा तब तक ये एनसी नहीं बनेगा। तो टाइमर का जब बंद रहेगा तब आपका एनसी बना हुआ है, तब आपका फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर ऑन होगा। दोस्तों इसमें आपका ज़्यादातर टाइमर का जो एनसी पॉइंट है इसमें आपका प्रॉब्लम आता है। क्या होता है कि कभी-कभी आपका एनसी बन नहीं पाता है ठीक से, इसीलिए आपका फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर नहीं पकड़ता या रिवर्स का कॉन्टैक्टर नहीं पकड़ता है। तो आपको हमेशा जब भी ये प्रॉब्लम हो, ये जो फॉरवर्ड और रिवर्स का कॉन्टैक्टर का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट से तो इसका सप्लाई दिया हुआ है, तो ये एनओ पॉइंट भी आपको चेक करना है, रिवर्स का हो या फॉरवर्ड, दोनों साइड का एनओ पॉइंट आपको चेक करना है। अगर आप अभी ड्यूटी कर रहे हैं कोई प्लांट में और आपके पास डब्ल्यू एम आई का क्रेन है तो जाके मिला के देख लीजिएगा, सेम टू सेम आपका कनेक्शन रहेगा। कोई कोई क्रेन में दोस्तों क्या होता है, कोई क्रेन में सिर्फ रिवर्स साइड में ही एक टाइमर लगा हुआ रहता है, फॉरवर्ड साइड में टाइमर नहीं लगाता है, एक ही टाइमर से आपका इंटरलॉक दे देता है। और कोई कोई क्रेन में आपका दोनों टाइमर लगा हुआ रहता है, रिवर्स साइड पे भी रहता है, फॉरवर्ड साइड पे भी रहता है। इसीलिए दोस्तों मैं आप लोगों को रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों साइड में लगा के कनेक्शन समझा दिया हूँ। तो दोस्तों हमारा रिवर्स साइड भी कॉन्टैक्टर ऑन हो रहा है, फॉरवर्ड साइड भी कॉन्टैक्टर ऑन हो रहा है, टाइमर थ्री भी ऑन हो रहा है, टाइमर टू भी ऑन हो रहा है। अब दोस्तों जब हमारा रिवर्स साइड चलता है तो रिवर्स साइड चलने के बाद हमारा टाइमर फोर ऑन होता है। और ब्रेक के लिए जो हमारा ब्रेक थायरेस्टर है, ब्रेक थायरेस्टर में आपका थ्री फेज सप्लाई देना पड़ता है। इसीलिए जो ब्रेक का जो पावर कॉन्टैक्टर है, ये पावर कॉन्टैक्टर भी रिवर्स चले या फॉरवर्ड साइड चले, दोनों में आपका ऑन होना चाहिए। ये दोनों जब ऑन नहीं होगा तब आपका मोटर क्या होगा, मोटर में तो आपका थ्री फेज सप्लाई जाएगा, लेकिन ये ब्रेक का कॉन्टैक्टर अगर ऑन नहीं होगा तो मोटर घूमने नहीं देगा। जैसे हम लोग गाड़ी चलाते हैं, मोटरसाइकिल या साइकिल चलाते हैं, उसमें जब तक आप ब्रेक दबा कर रखिएगा तब तक आपका चलेगा नहीं, चाहे आप कितना भी कोशिश कर लीजिए। उसी तरह EOT overhead crane पे भी सेम टू सेम होता है। जब तक ये ब्रेक का कॉन्टैक्टर नहीं पकड़ेगा तब तक आपका सप्लाई नहीं जाएगा, सप्लाई नहीं जाएगा तो मोटर नहीं घूमेगा। इसीलिए आपका रिवर्स, फॉरवर्ड और ब्रेक ये तीनों एक साथ काम करता है। चाहे आप रिवर्स साइड चलाइए या फॉरवर्ड साइड चलाइए, ब्रेक का कॉन्टैक्टर आपका ऑन होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आपका क्या होता है, जो हमारा फॉरवर्ड और रिवर्स का एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट से आपका कनेक्शन दिया हुआ रहता है। कोई कोई क्रेन में देखिएगा जो हमारा दो गो एन रहता है, दो गो एन सी रहता है, पूरा के पूरा यूज हो जाता है। दोनों एन सी में भी कनेक्शन रहता है, दोनों एनओ पे भी कनेक्शन रहता है। उसके साथ अगर ज़रूरत पड़ता है, अगर डब्ल्यू एम ए के क्रेन में आप काम कर रहे हैं, एक्स्ट्रा दो गो तीन गो करके एन ओ एन सी लगाना पड़ता है इंटरलॉक देने के लिए। और जो हमारा लोकल क्रेन है, लोकल क्रेन में क्या होता है कि एक एन ओ और एक एन सी देता है और एक एक छोड़ देता है। उसमें दोस्तों क्या होता है, ज़्यादा ब्रेकडाउन भी आता है, ज़्यादा प्रॉब्लम भी आता है। जब आप इतना मेहनत करके इंटरलॉक दे रहे, जो स्टैंडर्ड कंपनी का क्रेन है, इतना सारा जब सामान वो लगाएगा, इतना इंटरलॉक देगा, तो उससे तो कुछ फ़ायदा होगा। ये दोस्तों सिर्फ सेफ्टी के लिए दिया जाता है और सेफ्टी इसलिए दिया जाता है कि जब भी हमारा रिवर्स और फॉरवर्ड, ये रिवर्स और फॉरवर्ड साइड में मोटर घूमे तो हमारा मोटर में कुछ भी जार्किंग लोड ना आए, और जार्किंग लोड को रोकने के लिए ही आपका इतना सारा इंटरलॉक दिया जाता है। जैसे ड्राइवर हम आपको बोले कि कभी रिवर्स साइड और फॉरवर्ड साइड दोनों तरफ मास्टर कंट्रोल को बिना न्यूट्रल किए आपका चलाता रहता है। तो इस तरह कनेक्शन रहेगा तो आपका मोटर में क्या होगा, मोटर का जो स्पीड मान लीजिए रिवर्स में चल रहा है, तुरंत आप फॉरवर्ड कर दिए, उस टाइम आपका क्या होगा, तुरंत पिकअप लेगा नहीं, थोड़ा देर के लिए रुक जाएगा, चाहे दो सेकंड या एक सेकंड के लिए थोड़ा सा मोटर स्लो होगा, उसके बाद फॉरवर्ड साइड चालू होगा। इसलिए ये टाइमर यूज हुआ है और रिवर्स और फॉरवर्ड को इंटरलॉक देने के लिए ये दोनों टाइमर आपका यूज हुआ है। चाहे आप एक टाइमर भी लगा सकते हैं, दो टाइमर भी लगा सकते हैं। ज़्यादातर आपको क्रेन में रिवर्स साइड में तो एकदम मिलेगा ही मिलेगा। रिवर्स साइड में आपका ज़्यादा इंटरलॉक देता है, फॉरवर्ड साइड में बहुत ही कम रहता है। तो ये हो गया रिवर्स फॉरवर्ड और हमारा ब्रेक का। ब्रेक का भी सप्लाई जो हमारा ये रिवर्स और फॉरवर्ड है, इसका जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट से आपका ब्रेक का टाइमर फोर के लिए सप्लाई दिया हुआ रहता है। और यहाँ से एक वायर आपका लूप कर देता है तो हमारा ब्रेक और टाइमर फोर एक साथ पकड़ लेगा। जब हमारा टाइमर फोर पकड़ेगा तब हमारा क्या होगा, मास्टर कंट्रोल को हमको एक नंबर, जैसे रिवर्स साइड में लगाया है या फॉरवर्ड साइड में, कोई भी एक साइड में लगाए तो हमारा एक नंबर हुआ। एक नंबर होने के बाद जब हम रेजिस्टेंस लगाएंगे तब हमारा क्या होगा, रेजिस्टेंस वन हो जाएगा। तो रेजिस्टेंस वन का जो ये मास्टर कंट्रोल है, ये रिवर्स साइड दोनों साइड में आपका काम करेगा, तब ये मास्टर कंट्रोल का किट एनसी होगा। और जब ये एनसी होगा तब हमारा टाइमर फोर का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट में आपका सप्लाई आ जाएगा। जब एनओ पॉइंट में सप्लाई आएगा तब हमारा ऑलरेडी रिवर्स चाहिए या फॉरवर्ड साइड, दोनों में से कोई भी साइड चले, टाइमर फोर का आपका टाइमर फोर ऑन रहेगा। तो टाइमर फोर जब आपका ऑन रहेगा तब क्या होगा, ये जो एनओ पॉइंट ये एनसी बन जाएगा। जब ये एनसी बनेगा तब आपका रेजिस्टेंस वन का कॉन्टैक्टर पकड़ लेगा। जब आपका रेजिस्टेंस वन कॉन्टैक्टर पकड़ लेगा तब क्या होगा, ये रेजिस्टेंस वन कॉन्टैक्टर का जो एनओ पॉइंट है ये एनसी बन जाएगा। जब ये एनसी बनेगा तो टाइमर फाइव आपका पकड़ लेगा। जब आपका टाइमर फाइव पकड़ लेगा तब आपका क्या होगा, जब हम मास्टर कंट्रोल को दो नंबर में करेंगे जब हम मास्टर कंट्रोल को दो नंबर में देंगे, मतलब रेजिस्टेंस नंबर टू में लगाएंगे, तब हमारा क्या होगा, टाइमर फाइव में आपका आपका टाइमर फाइव का एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट क्या होगा, हमारा एनसी बन जाएगा। जब एनसी बनेगा तब हमारा रेजिस्टेंस दो नंबर पकड़ेगा। जब आपका रेजिस्टेंस दो नंबर पकड़ेगा तो रेजिस्टेंस दो नंबर का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट हमारा एनसी होगा, तब हमारा टाइमर सिक्स पकड़ेगा। जब हमारा टाइमर सिक्स पकड़ेगा, सेम टू सेम आपका काम करेगा, तब हमारा रेजिस्टेंस तीन नंबर में मास्टर कंट्रोल को लगाना है। मास्टर कंट्रोल का किट आपका एनसी बनेगा। एनसी बनने के बाद टाइमर सिक्स जो है, टाइमर सिक्स का जो एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट एनसी बनेगा और रेजिस्टेंस नंबर थ्री पकड़ेगा। और जब आपका रेजिस्टेंस थ्री पकड़ेगा तब जो रेजिस्टेंस थ्री का कॉन्टेक्टर है, इसका जो एनओ पॉइंट है एनसी हो जाएगा, तब हमारा टाइमर सेवन पकड़ लेगा। जब हमारा टाइमर सेवन पकड़ेगा तब हमारा मास्टर कंट्रोल को हम रेजिस्टेंस चार नंबर में लगाए, ये किट एनसी बन जाएगा। एनसी जब बनेगा तो हमारा टाइमर सेवन में एनओ पॉइंट में आपका सप्लाई आ जाएगा। जब हमारा एनओ पॉइंट में सप्लाई आ जाएगा तब क्या होगा, जब आप मास्टर कंट्रोल लगा दिया, टाइमर सेवन आपका ऑन है, तब ये हमारा एनसी बन जाएगा। जब हमारा एनसी बनेगा तब हमारा रेजिस्टेंस चार नंबर कॉन्टेक्टर पकड़ लेगा। जब हमारा रेजिस्टेंस चार नंबर कॉन्टेक्टर पकड़ेगा तो इसका एनओ से हमारा सप्लाई दिया हुआ है टाइमर एट में। तब क्या होगा, जब मास्टर कंट्रोल हम चार नंबर लगा दिए, ये एनसी बन गया और टाइमर सेवन जो है इसका जो है इसका एनओ से आपका एनसी बन जाएगा। एनसी बनेगा तो हमारा टाइमर फोर का कॉन्टेक्टर पकड़ लेगा। जब हमारा टाइमर फोर का कॉन्टेक्टर पकड़ लेगा, इसका एनओ क्या होगा, एनसी हो जाएगा। जब हमारा एनसी होगा तो टाइमर एट पकड़ लेगा। जब हमारा टाइमर एट पकड़ेगा तब हम मास्टर कंट्रोल को पाँच नंबर में लगाएंगे तो मास्टर कंट्रोल का किट आपका एनसी बनेगा। एनसी बनने के बाद टाइमर एट में आपका सप्लाई आएगा। टाइमर एट में एनओ पॉइंट में सप्लाई आएगा। एनओ पॉइंट जब आपका एनसी बनेगा, जब ये टाइमर ऑन हो जाएगा, जितना टाइम आप सेट कीजिएगा उतना टाइम के बाद आपका ये एनसी बन जाएगा। एनसी बनने के बाद आपका रेजिस्टेंस नंबर पाँच नंबर कॉन्टेक्टर पकड़ेगा। दोस्तों ये हो गया हमारा कनेक्शन। आप जो ज़रूरी बात है इसमें आपका प्रॉब्लम क्या आता है। दोस्तों इसी तरह आपका EOT overhead crane में off delay timer का कनेक्शन दिया हुआ रहता है। अगर ये कनेक्शन आपको समझ में नहीं आया और कुछ डाउट है तो आप हमको कमेंट करके बता सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। मैं कमेंट का ज़रूर रिप्लाई देता हूँ और जितना हो सके आप लोगों का हेल्प करता हूँ। दोस्तों इसीलिए मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए। एक बार टाइम निकाल के आप अगर देखिएगा इसको तो आपको कभी भी कनेक्शन करने में दिक्कत नहीं होगा। लाइफ टाइम आप ही के साथ रहेगा कि हमको किस तरह काम करना है। मैं इस यूट्यूब चैनल में ये समझाने की कोशिश करता हूँ कि जो भी लड़का मेरे पास से काम सीखे उसको काम करने में कुछ भी दिक्कत ना हो, आराम से काम कर सके। चाहे कोई इंटरव्यू देने के लिए जाए तो इंटरव्यू में बहुत अच्छा से आदमी को समझा पाए। इससे क्या होगा दोस्तों, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों आपको तो काम कर ही रहे हैं। जो लड़का काम कर रहा है, जो लड़का नया काम करने वाला है, ये सब चीज़ जो है दोस्तों सबका काम आता है। दोस्तों जब मैं काम सीखता था उस टाइम हमको समझाने वाला कोई नहीं था, अकेला ही समझना पड़ता था। मैं 20 साल से आपका ड्यूटी कर रहा हूँ, 20 साल पहले इतना यूट्यूब भी नहीं था और इतना समझाने वाला भी कोई नहीं था। आज के डेट पे भी आप कोई भी प्राइवेट कंपनी में काम कर लीजिए, मैं जिस तरह आप लोगों को समझा रहा हूँ इस तरह आप लोगों को कोई भी नहीं समझाएगा, ये मेरा गारंटी है। अगर कोई आपका अपना आदमी है तो आप भले आपको समझा देगा, और अगर आपका कोई अपना आदमी नहीं है तो ये चीज़ समझने में आपको छः से नौ महीना लग जाएगा। लेकिन अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक एक बार देखिएगा और देखने के बाद जब आप काम करिएगा, चाहे कोई नया लड़का है या पुराना है, क्रेन में जाने के बाद आपका जब काम करेगा तब उसको बहुत हेल्प हो जाएगा। कनेक्शन आप मिला के देख लीजिएगा, सेम टू सेम इसी टाइप का रहता है। कुछ कुछ चीज़ दोस्तों चेंज हो जाता है, जैसे आपका मैं यहाँ दो टाइमर लगाया या तीन टाइमर लगाए हो, कोई क्या करेगा दो टाइमर लगा सकता है, कोई एक रिवर्स साइड में टाइमर लगा सकता है, कोई फॉरवर्ड साइड में नहीं भी लगा सकता है। दोस्तों जब आपका क्रेन में प्रॉब्लम आए तो जिस तरह मैं कनेक्शन समझाया हूँ इस तरह अगर आप चेक करते हैं तो आपका प्रॉब्लम जल्दी ठीक हो जाएगा और कुछ दिक्कत भी नहीं होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो देखने के बाद ज़रूर कमेंट करें, सब्सक्राइब करिए या मत करिए ये तो आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन कमेंट करके चाहे नेगेटिव व्यू हो या पॉजिटिव व्यू हो, ये दोनों चीज़ हमको बताइए। इससे क्या होगा दोस्तों, हमको वीडियो बनाने में बहुत आसान रहेगा और कनेक्शन करके समझाने में भी बहुत आसान रहता है। वीडियो देख लिए, देखने के बाद आपको अच्छा ही नहीं लगा तो नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों व्यू तो आपके पास आ जाता है। चाहे आपके पास नेगेटिव व्यू आए फिर भी आप कमेंट करके बताइए, और अगर पॉजिटिव व्यू है फिर भी कमेंट करके हमको बताइए। इससे क्या होगा, हमको वीडियो बनाने में बहुत अच्छा रहेगा। आज के वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही।